Hello friends, आज के vedio में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज के vedio में हम सीखेंगे कि नेट के एक छोटे से कपड़े से हम कान्हा जी की सुंदर सी ड्रेस कैसे बना सकते हैं। ये देखिए, मैंने यहाँ पर नेट की कपड़े की तीन पट्टियाँ ली हुई हैं, जिनकी चौड़ाई अलग-अलग है और लंबाई मैंने उनकी सेम ही रखी है। ये देखिए, आप अपने हिसाब से लंबाई और चौड़ाई भी ले सकते हैं। आपको जितना बड़ा या जितना छोटा रखना है आप उस हिसाब से उसकी लंबाई ले सकते हैं। लंबाई मैंने इसलिए भी ज़्यादा ली है कि जितना frill आता है उतनी ये ड्रेस सुंदर लगती है। अब मैं इस तरह से ड्रेस में इस इन पट्टियों में नीचे की साइड में गोटे को अटैच कर लूँगी। ये देखिए, बस सिंपल से सिलाई, बिना सिलाई मशीन के भी आप इसको बना सकते हैं। हाथ से छोटे-छोटे टाके करते जाने हैं आपको और ये गोटा इसमें अटैच हो जाएगा। ये देखिए, इसी तरह से हम इन बाकी दो पट्टियों में भी गोटा अटैच कर लेंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, हमने गोटा अटैच कर लिया है, हमारी तीनों पट्टियाँ तैयार हो गई हैं। अब हम इन तीनों पट्टियों को एक के ऊपर एक रख के छोटे-छोटे टाके लगाते हुए पूरी सिल लेंगे। ये देखिए, मैंने यहाँ पर सिल लिया है और इसी धागे को हम खींच देंगे तो देखिए हमारी ड्रेस ये गोल को उसमें हो जाएगी। ये देखिए, हमने उसी धागे को खींच दिया है। धागे को हम इतना खींचेंगे जितनी हमें कान्हा जी के कमर की नाप रखनी है। आप नाप भी सकते हैं आपके कान्हा जी के कमर कितनी है, उसी हिसाब से आप इस कान्हा जी की ड्रेस की कमर की नाप रख सकते हैं। आप उतना ही धागे को खींच दीजिए। ये देखिए, हमारा दोस्तों घेरा तैयार हो गया है। अब हम एक पट्टी लेंगे जिसको तीन बराबर भागों में बांट बांट लेंगे। मैंने 14 इंच रखी है इसकी लंबाई, आप अपने हिसाब से भी रख सकते हैं। मैंने इसको तीन भागों में बांट लिया है इस तरह से और बीच वाले भाग को मैं इस कान्हा जी की कमर की ड्रेस पर अटैच कर दूंगी और जो साइड का जो भाग बचेगा उसको मैं पट्टी की तरह सिल दूंगी, जो ड्रेस को पहनाते वक्त कान्हा जी की कमर पर बांधने के काम आएगा।
ये देखिए, मैं सुई धागे से ही अटैच कर रही हूँ। बहुत ही सिंपली आप ड्रेस को बना सकते हैं, ज़्यादा मेहनत की ज़रूरत नहीं है। आप सुई धागे की मदद से ही इसको सिल कर तैयार कर सकते हैं और बहुत सुंदर ड्रेस तैयार होती है ये। फ्रिल भी आप अपने हिसाब से दो, तीन, चार जितनी आपको अच्छी लगे आप उस हिसाब से उतनी पट्टियाँ लेकर फ्रिल लगा सकते हैं। मैंने यहाँ पर तीन लगाई है, आप दो भी लगा सकते हैं, चार भी लगा सकते हैं, जितना आपको अच्छा लगे। ये देखिए, मैंने कमर का एक साइड अटैच कर लिया है, दूसरी साइड पट्टी को पलट कर अटैच कर दूँगी। ये देखिए, हमने अटैच कर लिया है कमर पे। अब हम ये साइड के बचे हुए भाग को दोनों तरफ अंदर की तरफ मोड़ते हुए छोटे-छोटे टाके लगाकर पट्टी की तरह सिल देंगे। यहाँ पर मैंने दोनों पट तरफ की पट्टियाँ सिल ली हैं। ये देखिए, हमारा घेरा बनकर तैयार हो गया है, कितना सुंदर लग रहा है। अब हम यहाँ पर इस तरह से नेट के टुकड़े लेंगे। आप दो टुकड़े वाली चोली भी बना सकते हैं और आप एक टुकड़ा लेकर सिंपल भी चोली बना सकते हैं। आप इस तरह से एक टुकड़े पे गोटा अटैच कर लीजिए एक साइड में और फिर उसी तरह आप धागे को खींच दीजिए गले के हिसाब से। ये देखिए, जितना लगभग गले का नाप हो उस हिसाब से आप उसको धागे को खींचिए। इसको हमें इस तरह से ड्रेस पे अटैच करना है। देखिए, मैंने कर लिया है और मैं नीचे के भाग में सिंपल सुई से छोटे-छोटे टाके लगाकर अटैच कर लूँगी। ये देखिए, मैं यहाँ, मैंने यहाँ पर टाके लगाकर इसको तैयार कर लिया है। अब हम इसे घेरे के बिल्कुल बीच के भाग में अटैच करेंगे। ये हमारी चोली है। ये देखिए, ऐसे हम अटैच कर देंगे इसको।
मैं चोली को कमर के पीछे भाग पर से सिल रही हूँ छोटे छोटे टाके लगा रही हूँ। ये देखिए, हमने चोली लगा ली है। अब हम एक छोटा सा गोटे का टुकड़ा लेंगे और इसके कमर के के भाग पर हम इसको अटैच कर देंगे। साइड्स में भी लगा देंगे। और हम ऊपर चोली में भी थोड़ा सा गोटा लगाकर डोरी छोड़ देंगे। साइड में दोनों तरफ़ गोटा छोड़ेंगे जिससे हम उसको कान्हा जी के गले पर बाँध सके पहनाते वक्त। ये देखिए, इस तरह से हम इसको कमर पर और ये ऊपर का जो गोटे वाली डोरी छोड़ी है, इसको हम उनकी गर्दन पर अटैच करके उन्हें पहना सकते हैं। पहनने के बाद ये ड्रेस बहुत ही सुंदर दिखने वाली है। हमारे कान्हा जी बहुत ही सुंदर लगने वाले हैं। देखिए दोस्तों, दो ड्रेस कितनी सुंदर लग रही है। अगर आपको ये ड्रेस सुंदर लगे, पसंद आए, ज़रा सा भी वीडियो आपको पसंद आए तो आप इसको लाइक करिएगा, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा वीडियो आपको कैसी लगी। इस वीडियो को शेयर करिएगा। Thank.